दोस्तों डिसेबिलेटी इसकेल सेंटर कैसे खोल है 2019 में आपको मैं पूरी संपूर जानकारी देने वाला हूँ फुल डेटेल बताऊंगा कि अगर आप गाउं में रहकर रोजगार हैं और आप कमाई करना चाहते हैं वो भी अच्छी खासी तो आप गाउं में डिसेबिलेटी इसकेल सेंटर कोल सकते हैं मतलब कि जो दिव्यांग बच्चे होते हैं और जो उनके लिए आप एक कोचिंग से सब्सक्राइब को भी ऐसे ढूंड लिया और उनको आपने ट्रेनिंग दे दी तो आप पच्छासी मल्टिप्लाई 8400 कर सकते हैं लगबग पांच लाग साड़े सार लाग रुपैस के आज पास बनता है तो आप ये तीन महीने में कमाई कर सकते हैं तीन महीने का कोर्ष होता है मैं आपको फुल डिटेल बताने वाला हूँ आपको तो आप गाउं में कर प्रोजगार है या थोड़ा सा आपको इन्वेश्ट करना पड़ेगा बहुत ही मामूली सा आप गाउं में जगए मिली जाती आशानी से थोड़े से अरेंजमेंट करने पड़ते हैं और आपको सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज जरूर सब्सक्राइब करें शाथ साथ वेल आइकन प्रेश करने जिसे मेरे आने वाले सभी लेटेश्ट अपडेटर वीडियो आप लगातार देखते रहें और आपसे गुजारे साओर करूंगा अगर आप घर का नक्सा चाहते है तो मैंने देखी यहाँ पर इसमाल हाउस प्लान नाम का एक यूट्यूब चैनल है जिसका लिंग मैंने यहीं पर दे रखा है इसका आपको डिस्क्रिप्शन में लिंग मिल जाएगा आप वहाँ जाकर कोई भी घर या प्लाट का नक्सा देख सकते हैं 3D में तो चलो पूर या असानी से डिसेबिलिटी इसक्रिप्शेंटर उपन करने का चांस मिलता है तो जैसे मेरे पास यहीं है तो आप देखी है मैं उसी का न्यूज आपको पताने वाला हूँ अगर आपके पहले से यहीं है तो आपको बहुत ही आसानी होगी तो एक न्यूज लेटर आपको म पूरा प्रोसेश बता रहा हूँ अगर आपके पास अभी तक सेसी आईडी नहीं है तो आप अपनी सेसी आईडी बनवा सकते हैं मैंने पहले से वीडियो बना रखें कैसे ऑनलाइन अप्लाई करना होता है दोस्तों फ्री आप कौश्ट होता है सेसी आईडी आप से कि अपाट्मेंट आप इंपावर्मेंट अपरसन विद डिसेबिलिटीज आर वरकिंग तौर्ट्स देइंग तो इंपावर्मेंट ऑप पी ड्रोडी तो इस्किल डेवलमेंट ट्रेश तर्रेनिंग एक्रास दे कंट्री चिसी आज गाट अन नू टार्गेट टू कंडेट इसकेल डेपलमेंट ट्रेनिंग फार्ड फिप्टी थाउजेंट दिव्यांग कंजीड़ अभी कहता दोस्तों इसके पहले बारश सरकार जब 2014 में मोजी सरकार बनी थी तो ये प्रोजेक्ट इस्टार्ट हुआ था बहुत से लगवक दो लाख लोगों को जो दिव्यांग जन उनी को आपको ढूड के ट्रेनिंग देना है तो पचाश दर का टार्गेट मिल चुका है फिर से CAC को आपको फिजिकली वेरिफाई किया जाएगा आपका सेंटर से CAC के एक डिस्टिक मेनेजर होते हैं और CAC स्टेट टीम के द्वारा अगर आपने सब्सक्राइब बीच लोगों का एक बैश बना लिया तो आपको वरिफाई कराना होगा वरिफाई करानेक बाद आपका अप्रूव हो जाएगा आप तीन मेहनी के इनको ट्रेनिंग देंगे और यह पूरा देकी फुल डाकुमेंट से यहां पर बताया गया है पूरा मैंने सारी चीज़ हिंदी में भी दोस्तों बता रखेंगे आप देख चकते हो यह मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है यहां पर भी मैंने फुल डेटेल डिसेबिलिटी इस्किल सेंटर के बारे में दिया है तो देखिए का ओपन डिसेबिलिटी इस्किल सेंटर टू तू ताइट नाइनटीन खोलें विकलांगता इस्किल सेंटर कमिशन 24 रुपर आप देख चकते हो टार्गेड मिल चुका है तो यहाँ पर मैं आपको डिसेबिलिटी इस्किल सेंटर जा रहा है यह क्यों पारे सरकार इस पर जादा आरच मतलब की जो पचाशाजर का टारिगेड दिया और क्यों खोला जा तो इसका मुक को देख दूसरों क्या है इस योजना को देख विकलांग विक्तियों के लिए कोसल पिषिछन के लिए वित्ती साहता परदान करना है य सब्सक्राइब करना चाहते हैं उनके लिए बेहतरी मौका होता है इसके लोगों को आप इन्रोल करें सपूदर आपने डिस्याइब करना चाहते हैं उनका एडिविशन लेना चाहते हैं किन को करेंगे सबस्पले भारत का नागरे को 40% से कम विकलांगता हो इसके पास किसी भी सच्छम चेक्टा अधिका उसका विकलांग प्रमारपत्र होना चाहिए और उसकी आईउ जो है 18-40 साल के बीच में होना चाहिए अब इसको कमीशन इन डिसेबिलिटी स्कल सेंटर में आप दिखा देत कोर्स चार सो घंटे का होगा लगवा 3.3 मंद इसमें क्वालिफिकेशन टेंट से ही है और इसमें आपको कमिशन मिलेगा 84 रुपए आप अगर सेची सेंटर खोल लेते हैं तो चार सो घंटे तीन महीने आपको ट्रेनिंग देना पड़ेगा जिनका भी आप एड़िशन ले कराते हैं तो यह दो महीने का कोर्स है और प्राइमरी एजुकेशन इसमें चाहिए इसमें 200 रुपए आपका कमिशन है और ट्रेनी एसोशियेट का अगर आप कोर्स कराते हैं इसमें 280 गंटे लगबग 2.3 मंथ और इसमें 6900 रुपए और डोमेस्टिक बायोमेट्रिक डेट ऑपरेटर है जो इसमें 400 गंटे और 84 रुपए का कमिशन आपको मिलेगा तो यह फूल लिस्ट हो गया यह दिया आप बात आती है इसको आप खोलेंगे कैसे और तो खोलने के लिए आपको सबस्क्राइब होना चाहिए आपका सिसी आईडी होने चाहिए इसके बाद आपने इसके डिस्टिक मैनेजर जो होते हैं उनसे कांटेक्ट करें उनसे बोलेंगे समझे डिसेबिलिटी स्किल सेंटर ओपन करना है तो वह आपको फूल इनफॉर्मिशन देंगे इसमें सिसी सेंटर से आप इसको लिए ऑनलाइन अपलाई भी कर सकते हैं वही बाप्शन आता है जैसा कि अब देखते हैं यहाँ पर आपको अगर ओपन करना है डिस्टिबिल्टी स्किल सेंटर तो आप डारेक्टली अपने सिसी डियम जो डिस्टिक मैनेजर होता है वहाँ से कांटेक्ट करें और वह आपको फूल प्रोसेश और बता दें ऑनलाइन अपलाई करने का और जैसे आप उनलाइन अपलाई करेंगे तो वह पर आपको एक पैनल मिल जाता है पूरा और उसमें आप इस्टुडेंट को इन्रोल कर सकते हैं मतलों आड़ कर सकते हैं पहले आपको इस्टुडेंट को आड़ ही करना पड़ता है मिनमुम दस होना चाहिए मैक्समुम 30 के बाद आपने डिस्टिक मेंजर को कॉल करें उसे बोलें कि सर मैंने 20 लोगों को एड़ कर लिया तो वह आपका फिजिकल वैरिफिकेशन सेंटर का जो भी इसकी रिक्वार्मेंट होती है क्योंकि अगर आप कोई स्किल सेंटर ओपन करते हैं तो वहां पे आपके बैठने क विवस्ता होनी चाहिए आगर जो भी आप जॉब प्रोवाइड करने जिसे जॉब में आप रोल करना चाहते हैं जो मैंने पांच जॉब रोल बताए जो ब्रांचेश बताएं उसका मेट्रिकल सब्सक्राइब अगर आप डिमेस्टिक डेटा एंट्री ऑपरेटर का काम करन चाहते हैं तो आपके पास लैप्टॉप या कंप्यूटर होना चाहिए ठीक है तो वो सब कुछ वेरिफाई किया जाता है इसके बाद डिस्टिक में रसाब आएंगे और आपका सेंटर वेरिफाई कर देंगे जिसे वेरिफाई करेंगे आपको फिर तीन से साड़े तीन मह ने आपने पढ़ा दिया इसके बाद उनका फाइनली फिर एक एजाम होता है लाइस्ट में उनका साड़े तीन मेनी के बाद एकजाम होगा और इसमें अटेंडेंस भी इंपॉर्टन्ट होती है ऐसा नहीं कि आपने अडिविशन के ले लिया और बच्चे घर पर वेटे है इसमें उनको डिली आना पड़ेगा और आपको पढ़ाना पड़ेगा कुल मिला के मेहनत करनी पड़ेगी और फाइनली एकजाम होगा और यह एकजाम आउनलाइन होता है इसके जब एकजाम होता है तो आपसे डिस्ट्रिक मेनेजर्स आपसे आपसे टीम आती इस्टेट ल रोल करते हैं उसका सब्सक्राइब रेंट समझने आने जाने का बहड़ा यह सारी सीजें भी गोवर्मेंट देती है इसमें एक हजार रुपए प्रती महिना है प्रॉक्स स्टूडेंट को भी मिलता है और यह यह स्टूडेंट के अकाउंट में आए इसलिए बैंक अकाउंट स्टूडेंट का और स्टूडेंट के बैंक अकाउंट में डारेकली यह पहुंचता है तो तीन महिने का लगबग शाड़े तीन चार रुपए उनको मिलेगा और चाराशी सब्सक्राइब आपको मिलेगा तो यह पूरा से स्किल्स इंटर ओपन करने का प्रोसिस था अगर ओपन करना है तो शेसी आइडी होनी चाहिए फिसका डिस्ट्रिक मेनेजर्स कांटेक्ट करें जानकारी कैसी लगी मुझे कमेंट करके जरू बताएं और शाथ शाथ वेल आइकन प्रेश करें मेरे शनल को सब्सक्राइब जरू कर लें ज़्यादा कोश टाफ नहीं है दोस् दोस्तों एक फीजबुक का हेल्पन हिंदी नमका फीजबुक पीज है अगर